नमस्कार मैं भुबंद पंड़ा है हिंदी चनल में आप सबका हर्दिक स्वागत करता हूँ और अगर अभी तक आपने मैं चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो मैंने चैनल को सब्सक्राइब कर ले साथ ही बेल आइकन को दबाना ना बुलें ताकि मेरे प्रतेक वीडियो कपडेट्स आपको मिलते रहें प्राय लोग ध्वनी वर्ण और अक्षर का एक ही अर्थ लेते हैं तो आज हम देखेंगे कि ध्वनी वर्ण और अक्षर यह जो तीन सब्द हैं पहला है ध्वनी दूसरा है वर्ण और तीसरा है अक्षर इन तीनों में क्या अंतर होता है इसको आज हम समझने का प्रयास करेंगे या भाषाविज्ञान से समझनी थे तो भारत के एक अत्यांत प्रसीद भाषाविद हुए है डॉक्टर हर्देव बाहरी जिनके डिशनरी का मैं बार बार आपसे जिक्र करता हूँ इनके अनुसर प्रयालोग, ध्वनी, वर्ण और अक्षर इन तीनों का एक ही अर्थ लेते हैं तीनों को एक ही समझते हैं किन्तो व्याकरण शास्त्र में इनके अर्थों में भेद कर लिया गया है मतलब इन तीनों में अंतर होता है तो क्या अंतर होता है आए हम समझने का प्रयास करते हैं सबसे पहले हम देखते हैं ध्वनी ध्वनी क्या है अ-आ-ई-उ अथवा का खागा आदी को जब हम मुझ से बोलते हैं तब इन्हें ध्वनिया कहते हैं तो इजे वर्णा आप देख रहे हैं आ, आ, ई, उ, आधी, अथवा का खागा आधी को जब हम मू से बोलते हैं, मू से उचारण करते हैं, तब इन्हें हम क्या कहते हैं, मू से उचारण करते हैं, इन्हें हम ध्वनी कहते हैं, अब देखते हैं, वर्ण क्या होता है, ध्वनी के लिखित रूप को वर्ण कहते हैं, अर्थात, वर्ण उस मूलध्वनी को कहते हैं, जिसका खंड ना हो सके, लेने बाद आपको ध्यान में रखना है, वर्ण को और छोटे खंडों में विभाजित नहीं किया जा सकता, तो वर्ण उस मूलध्वनी को कहते हैं, जिसका खंड ना हो सके, मूलध्वनी मतलब जिसमें स्वर नहीं जुड़ा हुआ है यह तो automatically स्वर है जैसे कि उद्यारन के लिए आ, इ, क, ख तो यहाँ पर मैं क नहीं बो रहा हूँ मैं बो रहा हूँ मैं बो रहा हूँ मतलब इसमें आ का उचानड साथ में नहीं आता है बिना स्वर का है तो इस प्रकार ध्वनी को बोलने और सुनने में आती है ध्वनी का प्रकार बोलने और सुनने के लिए कि लिए जाता है ध्वनी को हम बोलते हैं ध्वनी को हम सुनते हैं और वर्ण वर्ण देखने और लिखने पढ़ने में आते हैं वर्ण को हम देख सकते हैं Varno को हम लिख और पढ़ सकते हैं और इन Varno के पुरे सोमूँ को हम कहते हैं Varn Malah Varno के पुरे सोमूँ को कह जाता है Varn Malah और जिस रूप में ये लिखे जाते हैं उसे कहा जाता है लिपी मतब Varno को हम जीन चिन्नों के मादध हम से वेक्तव करते हैं इन चिन्हों के माद हम से लिखते हैं उसे हम कहते हैं लिपी या स्क्रिप्ट जैसे अंग्रेजी को हम रोमन लिपी में लिखते हैं अब जो हिंदी भाषा है हिंदी भाषा को जिस लिपी में लिखी जाती है हिंदी भाषा जिस लिपी में लिखी जाती है उसे हम कहते हैं दे ही नहीं बलकि हिंदी है मराठी है संस्कृत है आदि विभिन्न भाषाएं देव नागरी लिपी में लिखी जाती हैं बतला विभिन्न भाषाएं भी एक ही लिपी में लिखी जा सकती हैं हिंदी को हम जिस लिपी में लिखते हैं उसका नाम है देव नागरी अब हम देखते है अक्षर क्या होता है, जिस ध्वनी या ध्वनी समू का उचारण एक सांस में हो, हो जाता है, उसे हम अक्षर कहते हैं, जिस ध्वनी या ध्वनी समू का उचारण एक सांस में हो जाता है, उसे अक्षर कहते हैं, मतलब अक्षर किसे कहते हैं, जिसमें बीच में सांस लेने की ज उसे हम कहते हैं अक्षर, जिसका और शैर नहीं हो सकता, तो इस प्रकार आप लोगों ने भली भाती समाझ लिया, कि ध्वनी, वर्ड और अक्षर में क्या आंतर होता है, कि यदि मेरा आज का लेक्षर आप लोगों को अच्छा लगा होता, तो कमेंट बाक्स में कमेंट लिके जरूब बताएं, साथ ही आप लोगों से मेरी गुजारिस है, कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूब कर लें, ताकि मेरे प्रते एक वीडियोक अब्डेट से आपको मिलते रहें, धन्यवाद, जय हिंजय भारत.